Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि और आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया रीडिंग लेकर, एक और नया वीडियो लेकर। और इस रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देखा होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि Next 72 hours में क्या कुछ होने वाला है आपकी लाइफ में, क्या कुछ आप रिसीव करने वाले हैं, mother universe आपको क्या मैसेजेस देने वाली हैं और Angels आपको क्या बताना चाहते हैं। ठीक है, ये आ, सब कुछ हम आज की रीडिंग में डिस्कस करेंगे, देखेंगे क्या कुछ आता है। जो गाइडेंस होगा वो भी मैं आपको देने वाली हूँ, तो आ, देखते हैं। गाइज एक और बात बता देना चाहूँगी, वो ये कि एक जनरल रीडिंग है तो ज़रूरी नहीं कि जो भी बातें मैं आपको बताऊँ वो सारी ही आपसे रेजोनेट हो, इसलिए जो रेजोनेट करता है उसको रख लें, जो नहीं होता है उसको जाने दें। जनरलिस्ट रीडिंग है तो कोई भी देख सकता है, आप मेल हैं या फीमेल हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Timeless reading है तो कभी भी आप देख सकते हो। इस चैनल पर जितने भी रीडिंग्स हैं सारे ही Timeless हैं, तो आप जब चाहें देख सकते हैं, वो एप्लीकेबल है। ओके, 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर भी कोई भेदभाव नहीं होता, तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं। यहाँ से आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिलेगा और यहाँ से आपको remedies भी मिलेंगी, सपोर्ट मिलेगा, हीलिंग मिलेगा। ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप इस जाति या धर्म के हैं तभी आपको सपोर्ट मिलने वाला है, तभी आपको remedies मिलने वाली हैं, तभी आपको हीलिंग मिलने वाली है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, सभी के लिए है ये फैमिली और आप सभी लोगों का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ आता है रीडिंग में। All the best. Hello all, तो मैं देखने वाली हूँ अब ये कार्ड्स। Let's see कि क्या कुछ आप रिसीव करने वाले हो Next 72 hours में। और यहाँ से मैं कुछ कार्ड्स और भी निकालना चाहूँगी, वेट। ओके गाइस, सो ये रहे एनर्जी ओरेकल कार्ड्स। सबसे पहले मैं इनको देखने वाली हूँ और फिर आगे के और भी जो कार्ड्स हैं उनको देखूँगी जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो let's see. All right, सो यहाँ से आपके लिए कार्ड्स आए हैं फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स। ओके, यहाँ पर है storm warning and then you got caring connection. All right, so मुझे क्लैरिफाई करना है सारे कार्ड्स को। Okay, five of cups, seven of wands, Three of swords, all right. तो इसका मतलब ये है कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो ये रीडिंग देख रहे हैं, जो हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, जो हमारे व्यूअर्स हैं, या जिन तक ये वीडियो पहुंचा है, जिन लोगों तक, यानी कि mother universe जिन लोगों को मैसेजेस देना चाहती है, उनकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है कि आ, उनकी personal life में भी इश्यूज़ चल रहे हैं, उनकी professional life में भी इश्यूज़ चल रहे हैं। अगर उनके करियर को देखो तो वो भी अच्छा नहीं जा रहा, और अगर उनकी personal life को देखो तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम्स हैं। या तो किसी ने किसी को चीट किया है, या फिर सेपरेशन हुआ है, या किसी तरीके का झूठ बोला गया है, ठीक है, जो सामने आ गया है। ऐसा नहीं लगता कि चीज़ें छिपी हुई हैं, मुझे लगता है कि सब कुछ सामने है और इसी वजह से यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स है। ऑलराइट, ऐसा भी लगता है कि हो सकता है कोई थर्ड पार्टी इशू हो और किसी के किसी तरह की फ़ाइट मुझे दिख रही है। ये फ़ाइट कैसी भी हो सकती है, ठीक है। आ, अगर आप किसी के साथ में कनेक्शन में हैं तो उनके साथ में आपकी फ़ाइट हो सकती है, या फिर फैमिलीज़ के बीच में फ़ाइट हो सकती है। अगर आप लोग मैरिड हैं, अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हैं, तो हो सकता है आप दोनों के बीच में इश्यूज़ चल रहे हों। आपके जो पार्टनर हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं, तो ये भी एक वजह हो सकती है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में फ़ाइट हुई हो, या फिर कोई थर्ड पार्टी और भी हो सकती है। थर्ड पार्टी का मतलब कुछ भी होता है, जैसे समटाइम्स बंदे की सोच, कभी कभी फैमिली, कभी करियर, कभी हेल्थ, कभी कोई और you know किसी के साथ में अफेयर हो जाना, तो कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो थर्ड पार्टी है वो मुझे कहीं ना कहीं यही दिख रही है कि एक तो करियर का इशू है, शायद आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं, ठीक है, उस वजह से इश्यूज चल रहे हैं, या फिर हो सकता है कुछ लोगों के लिए यहाँ पर आ, सच में कोई आ, कोई और पार्टनर हो और आपके जो पार्टनर है वो आपको चीट कर रहे थे या आपके सामने आ गया हो, या फिर आपको शक होता हो कि कुछ ऐसा चल रहा है, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि आपका करियर अच्छा नहीं चल रहा, आपकी प्रोफेशनल लाइफ अच्छी नहीं जा रही और साथ ही साथ आपकी personal life भी अच्छी नहीं जा रही है। आ, या तो personal life की वजह से प्रोफेशनल लाइफ लाइफ पर असर पड़ रहा है, या फिर प्रोफेशनल लाइफ की वजह से personal life पर असर पड़ रहा है, क्योंकि ये जो एनर्जी है एक दूसरे से लिंक्ड है, ठीक है, कि एक वजह से दूसरे पर प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। अब चाहे वो पर्सनल इश्यूज़ रहे हों, चाहे प्रोफेशनल इश्यूज़ रहे हों, लेकिन किसी एक इशू की वजह से दूसरे पर भी प्रभाव पड़ रहा है, तो ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। हालांकि आप बहुत कोशिश कर रहे हो सब कुछ संभालने की कि कोई प्रॉब्लम आगे ना हो, बहुत ज़्यादा इशू ना बने, लेकिन फिर भी वो इशू बनते चले जा रहा है। और देखते हैं, ओके, अगेन यहाँ पर फाइव ऑफ सोर्ड्स है, यहाँ पर फोर ऑफ कप्स है और यहाँ पर है हेरोफेंट। सो, ऐसा भी हो सकता है कि आप जिनको पसंद करते हैं आपने उनको प्रपोज़ किया, उनसे कमिटमेंट की मांग करी और उसी के बाद में इश्यूज़ आ गए क्योंकि वो एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहते आपका प्रपोज़ल। और उसकी वजह ये भी हो सकती है कि फैमिलीज़ नहीं मान रही हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कुछ ईगो क्लैशेस हों, ठीक है, उनको ये लगता हो कि ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है उनको लगता हो कि आपके और उनके विचार नहीं मिलते, ठीक है। शुरुआत में हो सकता है आप दोनों की काफ़ी अच्छी बनती हो और इसी वजह से, उनके इसी नेचर की वजह से आपको लगा कि ठीक है फ्यूचर अच्छा हमारा जाएगा, लेकिन बाद में हो सकता है कोई और आ गया और उन्होंने आपको बताया भी नहीं और वो उनके साथ चले गए। तो कुछ भी इश्यूज हो सकते हैं इस तरीके से आपकी लाइफ में। तो अब हम देखेंगे कि Next 72 hours में क्या होने वाला है। यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि शायद आप किसी से कमिटेड थे और सब कुछ अच्छा था, लेकिन अब आप ही अलग होना चाहते हो क्योंकि आपको लगता है कि आप जिस पार्टनर के साथ में हैं वो आपको टाइम नहीं दे रहा, ओके, और आपके बारे में नहीं सोच रहा है, पूरी तरीके से अपनी लाइफ में इन्वॉल्व है, बिजी रहता है अपने ही काम में और हमारे बारे में नहीं सोचता। तो हो सकता है आप अलग होना चाहते हैं लेकिन फैमिली की वजह से या सोसाइटी की वजह से आप अलग नहीं हो पा रहे, ठीक है, तो ये भी हो सकता है। तो देखते हैं कि Next 72 hours में क्या होगा। यहाँ पर अगर आपके करियर को लेकर देखा जाए, आपकी professional life को देख-, लेकर देखा जाए, तो मुझे लगता है कि कोई है जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर रहा है आपके और आपके कॉलीग्स के बीच में, या फिर आपके और आपके बॉस के बीच में, ठीक है। ओके, यहाँ पर है two of swords, death, three of cups, knight of cups, okay, moon, hmm, tower. बड़े बड़े ट्रांसफॉर्मेशंस होने वाले हैं गाइस। वर्ल्ड, एक साइकिल एंड होने वाला है। सी, अगर किसी कनेक्शन में हैं आप लोग जो कि काफ़ी टॉक्सिक है, या फिर आपको लगता है कि सामने वाला आपको धोखा दे रहा है, या फिर वर्क प्लेस पर, एक ऐसे वर्क प्लेस पर आप हैं जहां पर आपकी नहीं सुनी जाती और आपको लगता है कि आपके साथ अन्याय हो रहा है, ठीक है, उस जगह काम करने के बाद से आपकी हेल्थ पर असर पड़ने लग गया है, आप बीमार रहने लग गए हैं <clears throat> या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग्स बहुत हो गई हैं और आपको घुटन होता है उस माहौल में रहकर, तो वो सब कुछ एंड होने वाला है, ठीक है। ऐसा कोई कनेक्शन है तो उसकी एंडिंग होने वाली है। अगर ऐसा कोई कनेक्शन है आपकी लाइफ में जिसको आप सच में बहुत ज़्यादा चाहते हो लेकिन वो आपके लिए अच्छा नहीं है, तो मैं बता दूं कि उसके भी चांसेस हैं कि आपके और उनके बीच में सेपरेशन हो।
सेपरेशन कितना लंबा होगा नहीं कह सकते, वैसे जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ कम से कम ये सेपरेशन आठ महीने तक का रह सकता है, ठीक है। और उसके बाद चीज़ें वापस से ठीक होंगी तो ऐसा भी हो सकता है कि आप वापस से मिल जाएं और ऐसा भी हो सकता है कि कोई नया आपकी लाइफ में आ जाए। और वर्क प्लेस की अगर मैं बात करूं तो हाँ, वो जॉब जो भी होगा, आप कोई जॉब कर रहे हो तो वो छोड़ सकते हो, कोई बिजनेस कर रहे हो तो वो छोड़कर दूसरा कर सकते हो, किसी के साथ में पार्टनरशिप है तो वो छोड़ सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि एक नया प्रपोजल भी आपके लिए आने वाला है, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो चाहे आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो। कोई नया है जो आपकी लाइफ में आएगा और जो भी पुराने टॉक्सिक कनेक्शंस हैं आप उनको एंड करोगे। और ये एनर्जी बहुत ज़्यादा आ रही है, मैं रीडिंग कर रही हूँ तो मैं मैं बहुत ही ज़्यादा इस एनर्जी को देख पा रही हूँ, फील कर पा रही हूँ। अभी जो मैंने सन मून साइन का रीडिंग किया था वहाँ पर भी ऐसा आ रहा था, तो I think ये कलेक्टिव एनर्जी है। सी अगेन मैंने कहा ना कि कोई आने वाला है, यहाँ पर पेज ऑफ कप्स है, यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स भी है, तो कोई आ रहा है आपकी लाइफ में, आपका कोई soulmate है। अगर आपकी लाइफ में कोई भी नहीं है, आप सिंगल हैं, तो आपकी लाइफ में कोई आने वाला है और एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है उससे पहले, ठीक है, उनके आने से पहले एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आएगा। और <clears throat> ये ट्रांसफॉर्मेशन आपके वर्क प्लेस पर भी हो सकता है और ये आपकी पर्सनल लाइफ में भी हो सकता है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया। अगर आप सिंगल हैं तो आप अपने वर्क प्लेस पर कुछ ऐसा करेंगे या कुछ ऐसा होगा जिसकी वजह से हो सकता है आप जॉब छोड़ दें, आप कोई नया जॉब करें। अगर आप स्टूडेंट हैं तो हो सकता है कि आपकी फैमिली में थोड़ी you know arguments हो जाएं, वो आपसे कहें कि आपको इस फील्ड में जाना है, आप कहोगे कि नहीं मुझे इस फील्ड में जाना है, तो उसको लेकर थोड़े से आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, लेकिन फिर सब सेटल हो जाएगा, सॉर्ट आउट कर लोगे आप चीज़ें। और अगर आप किसी कनेक्शन में हैं, ऐसे कनेक्शन में हैं जो काफ़ी टॉक्सिक है, तो उसको आप एंड करने वाले हो या सिचुएशन ही ऐसी बनेगी कि वो, कि वो एंडिंग हो जाएगी और फिर आपकी लाइफ में कोई नया आने वाला है, ठीक है, इस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद में। अब इसके साथ में फ्यूचर होगा या फिर नहीं, I don't know, क्योंकि इतना ऐसी एनर्जी मुझे नहीं दिख रही कि कोई आएगा और आपको कमिटमेंट दे देगा। I feel कि कोई नया बंदा या बंदी आएगा जिसके साथ में आपकी फ्रेंडशिप होगी, उसके बाद आप लोग बेस्ट फ्रेंड्स बन बन सकते हो और वो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगा इन सारी चीज़ों से बाहर आने में, ठीक है, आपकी हीलिंग कर सकता है या कर सकती है, ठीक है। फ्यूचर उसके साथ में है या नहीं, नहीं दिखता, लेकिन हाँ वो हीलिंग कर देगा आपकी। उसके बाद ऐसा हो सकता है कि जिनके साथ में आपका सेपरेशन हो उनके उनके साथ में वापस से आपका रीयूनियन हो और जो भी गलतियां आपकी तरफ से हुई हैं आप उनमें सुधार करें और जो उनकी तरफ से हुई होंगी तो उनमें तो सुधार हो ही जाएगा, क्योंकि सेपरेशन होता ही तभी है जब बंदे को वैल्यू समझ नहीं आती अपने साथ वाले बंदे की, तो यूनिवर्स सेपरेशन करवा देती है कि जब आप अलग होगे ना तब आपको एहसास होगा, ठीक है। तो आपकी तरफ से सी टू ऑफ कप्स, आपकी तरफ से कोई गलती होगी तो ये जो बंदा है ये आपको गाइड करेगा कि भाई आपने कहाँ कहाँ पर गलती करी है, तो आप सुधार कर लेंगे, और उनकी तरफ से होगी तो यूनिवर्स उनको हैंडल करेगी, ठीक है।
और ऐसा भी हो सकता है कि ये सेपरेशन परमानेंटली हो जाए और जो नया बंदा आपकी लाइफ में आ रहा है उसके साथ में आपका फ्यूचर बन जाए। यस अगेन, सो आपका अगर twinflame कनेक्शन है तो ये सेपरेशन होगा वापस से मिलने के लिए और कभी ना बिछड़ने के लिए, ओके। और अगर आप अपने twinflame से नहीं मिले हो, किसी कार्मिक कनेक्शन में हो, तो कार्मिक कनेक्शन आपका पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा Next 72 hours में, और आप अपने soulmate और अपने twinflame से मिल पाओगे। तो यही मैं यहाँ पर रिसीव कर पा रही हूँ आपके लिए। किंग ऑफ कप्स, कोई अगर ऐसा है जो अपनी फीलिंग्स आपके सामने आप से नहीं कहता है, एक्सप्रेस नहीं करता है, तो वो अपनी फीलिंग्स आपको बोलेगा। हम्म, ओके, तो अगर ये सब कुछ आपके साथ हो चुका है, अब यहाँ पर ये भी एनर्जी आ रही है कि ये जो एनर्जी मैंने बताई थी ये पास्ट की हो सकती है, तो अगर ये पास्ट की एनर्जी रही है तो वही बंदा आपकी लाइफ में वापस आएगा, ठीक है। अगर ये सब कुछ नहीं हुआ है तो होने वाला है, और अगर ये सब कुछ हो चुका है तो कंग्रेचुलेशंस, जिनका आप वेट कर रहे थे, uh, जिनके लिए आप प्रे कर रहे थे, वो आपकी लाइफ में वापस आने वाले हैं। और इस बारी जब आएंगे तो एक स्टेबल ऑफर आपको वो देंगे, जो कि यहाँ पर दिखता है। और देख लेते हैं यहाँ से क्या आता है आपके लिए। सिचुएशन will improve, जैसे कि मैंने कहा ही कि चीज़ें बेहतर होंगी। अगर किसी के साथ में आपका सेपरेशन होता है तो बिल्कुल ना घबराएं, क्योंकि आपके अच्छे के लिए होगा। और अगर हुआ था तो उसको भी लेकर ना बैठे, क्योंकि वो आपके अच्छे के लिए था। अभी जो आपकी लाइफ में आ रहे हैं वापस, या कोई नया बंदा आ रहा है तो ऐसा आएगा जो आपको स्टेबिलिटी देगा, और अगर कोई पास्ट से आपके आ रहा है तो वो भी स्टेबिलिटी देगा, ठीक है। और इसी की वजह से ये सब कुछ हुआ था, बिग हैप्पी चेंजेस। आप खुद देख लीजिएगा, आपके सामने ही मैंने कार्ड्स निकाले हैं। और देखते हैं आपके लिए क्या आता है यहाँ से। हम्म, यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि किसी भी तरीके का, आ, किसी भी तरीके की एक सोच है अगर आपकी, तो उसको आप चेंज करो। I think इसीलिए बंदा आपकी लाइफ में आ रहा है। कुछ चीज़ें हैं जिनको लेकर आपने एक परसेप्शन सा बना लिया है कि ऐसे से ऐसे होता है, ऐसे से वैसे होता है। तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि थोड़ा सा अपना जो परसेप्शन है ना उसको चेंज करो about relationship, about your life, या फिर आप जहाँ पर काम करते हैं तो उनको लेकर, जिनके साथ में आप काम करते हैं उनको लेकर हो सकता है आपका कोई परसेप्शन हो, ठीक है। वर्क प्लेस को लेकर या जॉब को लेकर के जहाँ पर हम जॉब करते हैं वहाँ का माहौल ऐसा होना चाहिए, अगर माहौल ऐसा नहीं है तो फिर ये अच्छा नहीं है, फिर हम वहाँ काम नहीं कर सकते। तो यहाँ पर भी आपको बोला जा रहा है कि थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत है और थोड़ा सा अपना परसेप्शन जो है चेंज करने की ज़रूरत है, चीज़ें आपको बेहतर मिलेंगी, ठीक है।
मैं यही कहती हूँ कि go with the flow. Universe जिस तरफ आपको भेज रही है आपको उस तरफ जाना चाहिए। आपको कोई ज़िद पकड़ कर नहीं बैठना चाहिए कि ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो आपके लिए अच्छा नहीं होता। रीड द होली बुक्स, तो जो भी आपकी होली बुक्स हैं आप उनको पढ़ सकते हो, जिस भी धर्म के आप हैं, ठीक है। Live in the present and shelf life. Again देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, every relationship has a shelf life and ends one day. तो अगर कोई ऐसा कनेक्शन है जो कि अब आपके लिए आपकी लाइफ में रहना ठीक नहीं है, ठीक है, आपके लिए सही नहीं है, जिसकी वजह से शायद आप बहुत ही ज़्यादा घुटन महसूस करते हैं लेकिन उसको छोड़ नहीं पा रहे, तो यहाँ पर बाबा कह रहे हैं कि live in the present, present का सोचो कि प्रेजेंट में तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, ठीक है। अगर उस कनेक्शन के रहने से तुम्हारे साथ अच्छा नहीं हो रहा है और अगर उसका आपकी लाइफ से जाना ही ठीक है, इस कनेक्शन का ख़त्म होना ही ठीक है, तो उसको ख़त्म होने दो। हर एक कनेक्शन आपकी लाइफ में जो आता है वो कोई ना कोई आपको लेसन ही देता है। अगर इनके साथ में आपका साइकिल कंप्लीट हो गया है तो इनके साथ में अब सेपरेशन होगा और वापस से जब इनका आना होगा, ठीक है, जब यूनिवर्स चाहेगी कि इनकी एंट्री वापस से आपकी लाइफ में हो तो ये वापस से आएंगे, ठीक है, लेकिन उसको पकड़कर आपको नहीं बैठना है, ये आपको बोला जा रहा है। यहाँ पर है गाइडेंस, ओके, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से जो स्पिरिट्स हैं वो आपको गाइड कर रहे हैं, तो प्लीज़ उनकी सुनो, वो हमेशा आपके साथ रहते हैं, आपको साइंस भी मिलते हैं लेकिन शायद आप वो एक्सेप्ट नहीं करते। सो ये कुछ यहाँ पर है और लेट्स सी यहाँ से क्या आता है आपके लिए कि Next 72 hours में आप क्या रिसीव करने वाले हो। सो यहाँ से मैं तीन ही निकालूंगी, ठीक है। किसियाँ आपको मिलने वाली हैं <laughs> और Next 72 hours में हगियाँ आपको मिलने वाली हैं, हगी किसी, और यहाँ पर आपको मिलने वाला है कॉल, तो किसी से कॉल आपको मिल सकती है, ठीक है। मैं और भी निकालूंगी, ये निकाल लेती हूँ, ये एक्चुअली आ रहा था। क्लैरिफिकेशन, ओके, एंड यहाँ पर है मैरिज, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से आपके सामने चीज़ें हैं, ये Next 72 hours में आप रिसीव करने वाले हैं। तो ये थी आपकी छोटी सी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.